Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे DElEd first semester. DElEd first semester में जो आपका पेपर फर्स्ट है, बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, child development and process of learning, इसकी सेवन क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं, सात क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से देख सकते हैं। आज की ये क्लास नंबर हमारी एट रहने वाली है। ओके, एंड जो क्लासेस हो चुकी हैं उनमें हमने बाल विकास का अर्थ समझा हुआ है, ठीक है, बाल विकास की क्या आवश्यकताएं होती हैं, बाल विकास को प्रभावित करने वाले क्या कारक होते हैं, इसके अध्ययन का क्या महत्व है, अलग अलग स्टेजेज हैं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। ओके, इनको बहुत अच्छे तरीके से और कम से कम शब्दों में उदाहरण के माध्यम से, पिक्चर्स के माध्यम से हमने कॉन्सेप्ट को क्लियर किया हुआ है, ठीक है। फिर आगे आपकी बाल्यावस्था आ जाती है। बाल्यावस्था में इसकी क्या विशेषताएं होती हैं, शिक्षा का स्वरूप क्या होता है, किस तरीके से शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है। और इसमें पिक्चर्स के माध्यम से हमने बहुत आसान भाषा में समझा हुआ है। किशोरावस्था फिर आ जाता है, इसके सिद्धांत आ जाते हैं, और ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। एंड अब अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे। टॉपिक है आज हमारा मानसिक विकास। इससे पहले जो टॉपिक हमने क्लियर किया था वो हमारा क्या था, शारीरिक विकास। हमने ये जाना था कि अलग अलग स्टेजेस में शारीरिक विकास क्या होता है, शैशवावस्था में कैसे फिजिकल डेवलपमेंट होता है, बाल्यावस्था में कैसे फिजिकल डेवलपमेंट होता है, किशोरावस्था में कैसे फिजिकल डेवलपमेंट होता है। तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे Mental Development की, मानसिक विकास किस तरीके से होता है। देखिए, मानसिक का मतलब आपका क्या है, मस्तिष्क। मानसिक का मतलब क्या है, मस्तिष्क। और विकास का मतलब है उस जो है उसमें डेवलपमेंट होना, उसका विकास होना। मानसिक विकास का अर्थ होता है कि आपकी जैसे कि किस तरीके से बालक की धीरे धीरे मानसिक शक्तियों का विकास होता है, जैसे चीज़ों को जानने की क्षमता, पहचानने की क्षमता, ठीक है, याद रखने की क्षमता, ओके, चीज़ों को समझने की क्षमता, ये धीरे धीरे आती है बच्चों के अंदर, एक दिन में नहीं आ जाती। कैसे कैसे आती है, क्या है, आइए इसको समझते हैं। मानसिक विकास एक सतत प्रक्रिया है। सतत का मतलब क्या होता है, सतत का मतलब होता है निरंतर। जो मानसिक विकास है ये बालक का निरंतर होता रहता है, धीरे धीरे। एक छोटा बच्चा है, आपके घर में कोई छोटा बच्चा होगा, उसको बड़ा होते देखिए किस तरीके से उसमें Mental Development दिन प्रतिदिन होता चला जाता है। जैसे जैसे आयु वृद्धि के साथ साथ मस्तिष्क विकसित होता जाता है, वैसे ही मानसिक विकास होता जाता है। जब बच्चे का माइंड यानी कि जो मस्तिष्क है वो डेवलप होगा तो उसके अंदर जो शक्तियां हैं वो भी डेवलप होती चली जाएंगी।
मानसिक विकास के कारण ही प्राणी अपने चारों ओर के वातावरण का ज्ञान प्राप्त करके धीरे-धीरे उसके साथ समायोजन करता है। ये Mental Development में डेवलपमेंट ही होता है। हमारा मा-, मानसिक विकास के माध्यम से हम अपने वातावरण को जान पाते हैं, समझ पाते हैं, अपने समाज के लोगों को जान पाते हैं और फिर उनके साथ हम उसी तरीके का व्यवहार करने लगते हैं, ठीक है। और फिर अपने आप को उस वा-, उस वातावरण में, उस समाज में अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे शैशवावस्था में शिशु केवल अपनी भूख की आवश्यकता को महसूस करता है और जब उसे भूख लगती है तो वो रोने लगता है। लेकिन आयु वृद्धि के साथ साथ जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती जाती है, बच्चा बड़ा होता जाता है, तो वो विभिन्न संकेतों से अपने आसपास रहने वाले व्यक्तियों को ये आभास कराता है कि वो भूखा है, ठीक है। तो ये क्या है, उसका, अ, Mental Development हो रहा होता है। और समझिए, जैसे अगर हम बात करें, एक वर्ष का बालक अपनी दूध की बोतल उठाकर माँ के पास ले जाता है तथा भाषा विकास होने पर वो खाने पीने की वस्तुओं को मांगता है और इस प्रकार धीरे-धीरे ज्ञान में वृद्धि होने पर और बुद्धि का विकास होने से वो अपने ज्ञान और अनुभव के द्वारा अपने वातावरण के साथ समायोजन में करने में सफल हो जाता है। अतः मानसिक विकास से तात्पर्य प्राणी में मानसिक शक्ति का उदय होना है, यानी कि शक्तियों का उदय होना। एक छोटा बच्चा है, पहले सिर्फ रो, रोना जानता है, जब भूख लगती है रोता है और माँ समझ जाती है कि बच्चा दूध मांग रहा है। धीरे धीरे और बड़ा होता है, फिर वो दूध की बोतल समझ जाता है कि यही हमारे खाने का सामान है, इससे हमारी भूख मिट जाएगी। अब वो दूध की बोतल की ओर इशारा करता है और बड़ा होता है, फिर वो उसके उठा करके माँ के पास ले जाता है। माँ समझ जाती है कि इसको हम इसमें दूध दे देंगे तो बच्चा पी लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से उसमें धीरे-धीरे मानसिक शक्तियों का विकास होता चला जाता है और जिस तरीके का एटमॉस्फेयर है, ठीक है, और उसी तरीके से वो अपने आप को एडजस्ट करता चला जाता है। यही मानसिक शक्तियां हैं, चीज़ों को जानना, समझना, है ना। मानसिक विकास जो है वो एक जटिल प्रक्रिया बताया गया है कि एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होता है। इसके अंतर्गत समझने की क्षमता, चिंतन करना, स्मरण, चीज़ों को याद रखना, अपने ध्यान को केंद्रित करना यानी कि कंसंट्रेशन, निरीक्षण, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना, विचार करना, तर्क वितर्क और समस्या समाधान करने की शक्ति सम्मिलित रहती है। बच्चे का जो मानसिक विकास होता है उसके अंतर्गत वो चीज़ों को समझने की शक्ति आती है, वो किसी चीज़ पर चिंतन कर पाता है, चीज़ों को याद रख पाता है कि हमने वो चीज़ कहाँ रखी थी। छोटा बच्चा है वो नहीं बता पाएगा, लेकिन जैसे जैसे बड़ा होता जाता है, Mental Development होता चला जाता है, वो बता देगा कि हमने वो चीज़ वहाँ रखी है। अपना ध्यान केंद्रित करना, ठीक है, अपना विचार रखना, समस्या कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो बच्चा उसको सॉल्व करना सीख जाता है।
इन सभी क्रियाओं से प्राणी में चेतना और समझ आ जाती है। फलस्वरूप वह अपने व्यवहारों को परिवर्तित और परिमार्जित करता जाता है। तो ये है Mental Development. नेक्स्ट स्टेप लिखा हुआ है कि मानसिक विकास का केंद्र बिंदु बुद्धि है। मानसिक विकास का केंद्र बिंदु क्या है? बुद्धि है। अच्छा, आपका जो एग्जाम होता है DELED का, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी रहते हैं, अति लघुत्तरीय भी रहते हैं और लघुत्तरीय भी रहते हैं। तो आपको चीज़ें बहुत डीप समझनी होंगी, क्योंकि एक नंबर में क्वेश्चन पूछ लेगा मानसिक विकास का केंद्र क्या है, तो आप बताएंगे बुद्धि है। इसी से मानसिक सजगता आती है। मानसिक तौर पर बालक सजग, समझदार, होशियार हो जाता है और एक सामान्य बुद्धि बालक मंद बुद्धि बालक की तुलना में अपने वातावरण के साथ आसानी से एडजस्ट भी कर पाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब जो हमारी शैशवावस्था होती है, जो इन्फेंसी स्टेज होती है, उसमें बालक किस तरीके से उसमें Mental Development होता है, आइए समझते हैं। अच्छा, उससे पहले हम आपको बता दें कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड आपके DELED 1ST SEMESTER में टोटल 8 सब्जेक्ट हैं। 8 सब्जेक्ट की कंप्लीट नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। कंप्लीट नोट्स में आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिलेगा, प्लस जो सीरीज चलती है, जो सीरीज होती है वो भी 8 पेपर की कंप्लीट आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। इसलिए ताकि आप अगर हमसे नोट्स ले रहे हैं तो आपको बाहर से कुछ भी खरीदने की आवश्यकता ना रह जाए। ओके, तो उसके लिए आप हमें 9628182649 इस नंबर पे Whatsapp मैसेज के आप नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में Whatsapp पे प्रोवाइड कराए जाते हैं, आप उनको आसानी से कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हैं। शैशवावस्था में मानसिक विकास किस तरीके से होता है? जन्म से प्रथम वर्ष की अगर बात करें, 0 से जब बच्चा 1 महीने का हो रहा होता है तो प्रथम मास में जन्म के समय से वह अपनी भूख, नींद और अन्य शारीरिक आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के लिए कुछ कार्य करता है। जैसे भूख का अनुभव बच्चा करता है, छोटा बच्चा 1 महीने का, वो भूख का अनुभव से होता है, वो धीरे-धीरे रोता है, हाथ पैर हिलाता है। जब गर्मी लगती है तब भी वो व्याकुल होता है, सर्दी होती तो कांपता है, आराम नहीं मिलता तब भी वो रोता है। अगर कोई एकदम से जोर की आवाज़ होती है तो एकदम से चौंक जाता है, या जैसे बहुत तेज लाइट है उसमें भी बच्चे क्या बच्चा एकदम चौंक जाता है। ये पहले महीने की उसकी क्रियाएं होती हैं। जब दूसरा बच-, दूसरा महीना आता है तो वस्तुओं को वो ध्यान से देखना शुरू कर देता है। तेज प्रकाश के प्रति अब वो अनुक्रिया करने लगता है। क्रोध भी प्रकट, दूसरे महीने में बच्चा थोड़ा बहुत उसको क्रोध आना शुरू हो जाता है। ये क्या है? ये, अ, Mental Development हो रहा है। जब बच्चा चौथे मास में 4 महीने का हो रहा होता है वस्तुओं को पकड़ने का प्रयास करता है। जैसे कोई चीज़ बच्चे के सामने रखी है तो बच्चा अब उसको क्या करेगा, पकड़ने का प्रयास कर रहा है। माँ को देख करके मुस्कुराएगा, ठीक है, और अगर गुस्सा आएगी तो फिर वो रोएगा भी, क्रोध भी प्रकट करेगा, ठीक है। चार महीने का बच्चा ये सब कर लेता है। छठे महीने में जब बच्चा पहुंचता है, वस्तुओं को पकड़ करके मुंह में रखना, यानी कोई भी चीज़ हो, अच्छी हो, बुरी हो, बढ़िया हो, गंदी हो, सीधे उठा करके मुंह में रखने का काम है उसका। अपना नाम सुनकर थोड़ा बहुत समझने भी लगता है। अगर सहारा दे दो तकिए का तो बैठ भी जाता है और कुछ थोड़ा बहुत बोलने भी लगता है। ओके, जब बच्चा आठवें मास में होता है तो हाथ से खिलौना या कोई वस्तु छीनने पर रोना, उसके हाथ में कोई चीज़ है जो उसको प्यारी है, अगर आप छीन लेंगे तो बहुत रोएगा, चिल्लाएगा। अपनी रुचि की वस्तु या खिलौना चुन करके उठाना, अगर आप उसके सामने दस खिलौने रख दो तो जो उसको अच्छा लगेगा, जिसमें उसको इंटरेस्ट होगा, वो वही उठाएगा और वो किसी को देगा भी नहीं। और यहाँ पे घुटने के बल चलने भी लगता है। जब दसवें मास का बच्चा हो जाता है तो फिर वो बिना सहारे के बैठने लगता है। दूसरे शिशुओं की गति और विभिन्न प्रकार की आवाज़ों का वो अनुकरण करता है। जो जैसा अगर कोई बोल रहा है तो वैसा वो बोलने का प्रयास करता है, हालांकि बोल नहीं पाता है लेकिन अनुकरण करके कुछ प्रयास करता है। बारह महीने का जब बच्चा होता है तो छोटे-छोटे शब्दों को बोलना, धीरे-धीरे चलने का प्रयत्न करता है। जैसे अगर कोई चीज़ पास में है तो उसको पकड़ के खड़ा होकर के चलने का प्रयास करता है। माता पिता भाई बहनों की क्रियाओं का अनुकरण करने लगता है, यानी कि जैसा आप करेंगे बालक भी वैसा ही करने का प्रयास करेगा। तो ये ब-, एक साल का बच्चा ये सब करने लगता है। इतना उसके अंदर Mental Development हो जाता है कि सामने वाला कैसी क्रिया कर रहा है वह भी उसी तरीके से करने का प्रयास करता है। जब बच्चा दूसरे साल में पहुंचता है, इस अवस्था में शिशु साधारण शब्दों से मिले छोटे-छोटे वाक्यों को मिलाकर बोलने लगता है दूसरे साल में, और नाम लेने पर वस्तुओं को और शरीर के अंगों को स्पर्श करके बताने भी लगता है। ओके, कि जैसे, अ, आँख, कान, नाक, अ, सिर कहाँ है, पेट कहाँ है तुम्हारा, मुंह कहाँ है, खाना किस में खाओगे, भूख कहाँ लगी है, ये सब चीज़ें अगर पूछो तो बच्चा बताने लगता है। वो आसानी से चलने लगता है, दौड़ने भी लगता है। चॉकलेट पर लिपटा हुआ कागज़ भी वो धीरे-धीरे अब खोल लेता है। तीसरे साल में जब बच्चा पहुंचता है तो पूछने पर नाम बता देता है, गिनती दोहरा लेता है थोड़ी बहुत जितनी उसको आती हैं, पत्रिका में छपे चित्र पहचान लेता है, अपने नाक, कान, मुंह, दांत पर हाथ रख करके ठीक-ठीक बताने भी लगता है।
स्लेट पर रेखा खींचने का प्रयत्न भी करता है। चार महीने का, सॉरी, चौथे साल में जब बच्चा पहुंचता है तो शिशु छोटे बड़े को समझने लगता है कि इसमें कौन छोटा है कौन बड़ा है। चित्रों के बारे में प्रश्न पूछता है, ये क्या है, ऐसा क्यों है, ये कहाँ से है ना। दस तक गिनती भी याद कर लेता है, अक्षर लिखने लगता है। अब तो चार साल का बच्चा दस से ऊपर गिनती याद कर लेता है, तो अक्षर लिखने भी लगता है, वस्तुओं को भी एक सीक्वेंस में रखना सीख जाता है। जब बच्चा पाँच साल का हो रहा होता है, चूंकि ये शैशवावस्था चल रही है, तो पाँचवें वर्ष तक उनकी जो ज्ञानेंद्रियां हैं उनका विकास क्रमशः होता ही रहता है। जैसे ठंडी और गर्म वस्तुओं का ज्ञान होना, लाल क्या है, हरा क्या है, काला, ये जो सभी रंग हैं वो बताने लगता है बालक। हल्के भारी का ज्ञान हो जाता है, कौन चीज़ हल्की है कौन वजन है। बड़े बड़े वाक्य जो होते हैं उनको वो बोल लेता है। माता पिता के कार्यों में थोड़ी बहुत सहायता कर देता है बच्चा, ये बेटा ये उठा लाओ, वो उठा लाओ, ये चीज़ उठा के वहाँ रख दो, ये सब काम बच्चा धीरे धीरे सीख जाता है। तो ये क्या है, अब आपने यहाँ पे देखा कि कैसे जीरो से लेकर के पाँच साल तक बच्चे का Mental Development बहुत धीमे धीमे चल रहा है। ओके, एक दिन में कोई भी विकास नहीं हो जाता। इनके आधार पर संक्षेप में हम कह सकते हैं कि प्रथम छः वर्षों में, शुरुआत के जो छः साल होते हैं, इसमें शिशु मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार ही करता है। अपने वातावरण का ज्ञान उसे ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ही होता है। देखना, सुनना, स्पर्श, किसी चीज़ को छूना, ज्ञान, स्वाद, सूंघने से संबंधित ज्ञानेंद्रियों का विकास उसमें अभी भी हो ही रहा होता है। तो ये हमारी शैशवावस्था थी जिसमें किस तरीके से बालक का Mental Development होता है उसको हमने समझा। इसके बाद बाल्यावस्था आती है, जो चाइल्डहुड है। अच्छा, जो मैं आपको बता रहा था कि हम आपको सीरीज़ की कंप्लीट पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये अभी लेटेस्ट जो सीरीज़ आई है उसमें इस सीरीज़ में क्या है कि ये फर्स्ट सेमेस्टर, ये आपका सेकंड पेपर है, ठीक है। इसमें ये इसकी कंप्लीट पीडीएफ आपको इस तरीके से पहुंचा दी जाती है और इससे आप आसानी से पहले जो हमारा कंटेंट रहेगा टॉपिक वाइज कंटेंट उसको आप तैयार करेंगे, फिर प्रैक्टिस के लिए ये सीरीज़ होगी, जो हमारे द्वारा क्वेश्चन आंसर तैयार किए जाएंगे वो भी आपको दिए जाएंगे। ओके, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, जो नंबर दिया गया है वहाँ मैसेज करके आप नोट्स ले लेंगे। एंड जो है कि बहुत अच्छा करने के लिए आप फटाफट से विदाउट टाइम वेस्ट किए अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए और ये फुल कंटेंट आप ले लीजिए, ठीक है। Thank you. हमने ये तो जान लिया कि शैशवावस्था में कैसे मानसिक विकास होता है। अब हम जानेंगे मान जो है बाल्यावस्था में कैसे Mental Development होता है। बाल्यावस्था भाई छः से बारह साल का बच्चा यहाँ पे हो रहा होता है, तो इन छः साल में किस तरीके से डेवलपमेंट होता है।
बाल्यावस्था में शारीरिक विकास की भांति मानसिक क्रियाओं और शक्तियों का भी विकास होता है। यहाँ पे मानसिक क्रियाएं बच्चा करने लगता है और जो शक्तियां हैं उनका तो विकास हो ही रहा होता है। मानसिक विकास का तात्पर्य क्या है, अभी हमने पीछे समझा। समझना किसी चीज़ को, याद रखने की शक्ति, आप किसी बात पर विचार कर पा रहे हो, समस्या समाधान करने में आप इन्वॉल्व हैं, ध्यान लगाने की शक्ति, आप अपना कंसंट्रेट कर पा रहे हो, और जो प्रत्यक्ष ज्ञान है और संकल्पना, रुचि, जिज्ञासा, किसी चीज़ को जानने जानना है ना, उसकी जिज्ञासा, ये क्यों है, कैसे है, कहाँ से आया, आप किसी छोटी मोटी समस्या का निर्णय ले पा रहे हैं, चिंतन कर पा रहे हैं, ये सभी Mental Development ही हैं, ये मानसिक विकास ही है। यही तो मानसिक विकास है जिसमें हम चीज़ों को समझने की शक्ति हमारे अंदर आ रही है, जानने की क्षमता आ रही है। जन्म के बाद क्रोनोलॉजिकल एज, क्रोनोलॉजिकल एज के साथ मानसिक आयु भी बढ़ती है। यानी कि अगर क्रोनो क्रोनोलॉजिकल एज का मतलब बच्चा पाँच साल का हो रहा है, छः साल का हो गया, सात साल का हो गया, ये सब क्या है, क्रोनोलॉजिकल एज है। इसके साथ साथ Mental Development भी बढ़ता है। क्रो एंड क्रो कहते हैं जब बालक लगभग छः वर्ष का हो जाता है तब उसकी मानसिक योग्यताओं का लगभग पूर्ण विकास हो जाता है। जितनी भी उसकी मानसिक योग्यताएं हैं उनका लगभग पूर्ण विकास हो चुका होता है छः साल में, ऐसा क्रो एंड क्रो कहते हैं। छः साल छठे साल में, तो जो छठा साल है, छठे वर्ष में देखिए बालक सरल प्रश्नों में उत्तर दे सकता है। अगर आप कोई छोटे मोटे प्रश्न पूछेंगे बच्चों से तो उनका आंसर वो दे देगा आसानी से। बिना रुके पंद्रह तक गिनती सुना सकता है। अब तो छः साल का बच्चा मुझे लगता है पचास तक चालीस तक गिनती सुना देगा। समाचार पत्र पत्रिकाओं में बने चित्रों के नाम बता सकता है कि ये किसका चित्र है। जैसे कोई बहुत फेमस व्यक्ति है तो पूछो तो बच्चा बता देगा कि ये उनका फोटो है। सातवें साल में छोटी मोटी घटनाओं का वर्णन, मान लीजिए वो कहीं पर कोई छोटी मोटी घटना देख आया या सुन आया तो वो थोड़ी बहुत बता, अगर आपकी कहीं पे घर में किसी के अगर कहीं पे बुराई हो रही है वो सुन आया तो आके थोड़ी बहुत बता देगा कि वो ऐसा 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 कह रहा था। विभिन्न पहलुओं में समानता और अंतर बता सकता है। संयुक्त और जटिल वाक्यों का प्रयोग कर सकता है। पाँच छः अंकों की संख्या को दोहरा भी सकता है। आठ साल का बच्चा हो जाएगा तो सत्रह अठारह शब्दों के वाक्यों को दोहराना, छोटी छोटी कहानियों कविताओं को याद करके सुना देता है बालक। यहाँ पे खूब कविताओं तो कविताओं को खूब बालक रखते हैं। कहानी जो सुना दो उनके दिमाग में एकदम स्टोर हो जाती है, वो सुना भी सकता है। और कहानी संबंधित प्रश्नों के उत्तर देने की योग्यता भी उसके अंदर आ जाती है। जब बच्चा नौ साल का होता है, नौ साल का बालक समय, दिन, तारीख, वर्ष ये सब बताने लगता है कि अब इतना बज के इतना मिनट हुआ है, ये दिन है, ये तारीख है और ये 2024 चल रहा है। रुपए पैसे थोड़े बहुत गिन लेता है। नौ साल का बच्चा थोड़े बहुत क्या मतलब भर गिन लेता है।
दसवें साल में जब बच्चा पहुंचता है तो तीन से चार मिनट में साठ सत्तर शब्द कह सकता है। दैनिक जीवन की नियमित दिनचर्या का ज्ञान भली भांति उसको हो जाता है, क्योंकि अब वो दस, दस साल का है, तो बराबर स्कूल भी जा रहा है, तो उसको अपना रूटीन भी पता है, स्कूल का जो रूटीन है वो भी पता है, कौन से दिन कौन से स्कूल ड्रेस पहन के जानी है, ठीक है, ये सब चीज़ें बालक यहाँ पे सीख जाता है। अपने व्यक्तिगत कार्य स्वयं कर सकता है। ग्यारहवें साल में बालक इस आयु में इस आयु में बालक में तर्क, जिज्ञासा, निरीक्षण शक्ति का विकास हो जाता है। वो आपसे तर्क कर सकता है किसी बात पर, और चीज़ों को जानने की जिज्ञासा तो बनी ही रहती है, ऑब्जर्वेशन भी उसका ठीक होता है। वह प्रत्यक्ष ज्ञान और निरीक्षण के द्वारा वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करता है। वह भिन्न भिन्न वस्तुओं में तुलना करना, दो चीज़ें हैं, दोनों में कंपैरिजन बता देगा, इसमें क्या अच्छाइयाँ हैं, इसमें क्या अच्छाइयाँ हैं, इसमें क्या बुराइयाँ हैं, इसमें क्या कमियाँ हैं, और कठिन शब्दों की व्याख्या करना सीख जाता है कि जो कॉम्प्लिकेटेड, जो कठिन शब्द हैं वो उनको समझा भी देता है कि ये क्या कह रहा है। फिर बाल्यावस्था की जो लास्ट स्टेज है, बारहवें वर्ष में बालक जो होता है, इस आयु में वह विभिन्न परिस्थितियों की वास्तविकता को जानने का प्रयास करता है। जो अलग-अलग प्रकार की परिस्थितियां हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं या और चीज़ें हैं, उनकी वास्तविकता को जानने का प्रयास करता है कि इसके पीछे रियलिटी क्या है, क्योंकि उसमें तर्क और समस्या समाधान करने की शक्ति का विकास हो जाता है। अब वो समस्या का समाधान करने को सीख गया है। विवेक में बुद्धि होने की वजह से दूसरे बालकों को सलाह भी दे सकता है, ठीक है, क्योंकि अब उसका Mental Development अच्छी तरीके से हो चुका होता है। तो ये जो अवस्थाएं हैं बाल्यावस्था की, बाल्यावस्था की अवस्थाएं हैं जिसमें Mental Development इस तरीके से होता है। अब आता ही हमारी किशोरावस्था। किशोरावस्था में किस तरीके से मानसिक विकास होता है, आइए इसको समझते हैं। किशोरावस्था में मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा में होता है, क्योंकि यहाँ पे बालक जो है बारह वर्ष से प्लस का बच्चा है, बारह से अट्ठारह साल तक का मान के चलिए, तो यहाँ पे उसमें जो मानसिक विकास है वो अपनी उच्चतम सीमा में होता है। वुडवर्थ कहते हैं कि मानसिक विकास पंद्रह से बीस वर्ष की आयु में अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है। इसमें क्या होता है कि बुद्धि का अधिकतम विकास हो चुका होता है। कितना? बुद्धि का अधिकतम विकास बालक का हो चुका होता है। किशोरावस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास हो जाता है। इसी कारण किशोरों की मानसिक योग्यता और क्षमता में विशेष अभिवृद्धि भी हो जाती है। उसके अंदर मानसिक योग्यता आ जाती है, उसकी क्षमता भी बढ़ जाती है, वो चीज़ों को ज़्यादा जानना समझना सीख जाता है, ठीक है, कॉन्सेप्ट को समझना सीख जाता है। तो यहाँ पे उसकी अधिकतम विकास हो जाता है। मानसिक योग्यताओं का विकास, डेवलपमेंट ऑफ मेंटल एबिलिटीज़। किशोरावस्था में बालकों की मानसिक योग्यताओं का स्वरूप निश्चित हो जाता है। उसमें सोचने, समझने, विचार करने और समस्या समाधान करने की योग्यताएं उत्पन्न हो जाती हैं। अब वो समस्या प्रॉब्लम्स को आ, का सॉल्यूशन ढूंढ लेता है कि कैसे इसको सॉल्व करना है, और एक नहीं कई तरीके से वो प्रॉब्लम को जो है डाइवर्जेंट थिंकिंग उसके अंदर आ जाती है। वो कई तरीके से चीज़ों को सॉल्व करने का प्रयास करता है। अगर एक तरीके से सॉल्व नहीं हो रही तो दूसरा तरीका लगाना सीख जाता है। ओके, और जो है कई दिशाओं में वो सोच सकता है, विचार कर सकता है। इस अवस्था में किशोर का जो अंतःमन है कल्पना लोक में ही विचरण करता रहता है, क्योंकि ये किशोर अवस्था है। जो अंतर्मन है वो इमेजिनेशन बहुत करता है, दिन में स्वप्न देखता है, मैं ऐसे अमीर होता, मेरे पास ये गाड़ी होती, मैं ऐसे चलता, मैं उतरता, लोग मेरा सब जो है वेट कर रहे होते, लाइनें लगी होती मेरे लिए। कल्पना इतनी अधिक होती है कि बालक दिन में स्वप्न देखने लगता है। ठीक है, इस तरीके से। फिर ध्यान और एकाग्रचित होना, अटेंशन एंड कंसंट्रेशन। इस अवस्था में किशोरों में ध्यान केंद्रित करने की क्षमता का विकास हो जाता है। अब वो अपने ध्यान को एक जगह लगा सकते हैं, कंसंट्रेट कर सकते हैं। वह किसी भी विषय या वस्तु पर अपना पर्याप्त समय तक ध्यान केंद्रित रख सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन, कोई लंबा क्वेश्चन, कोई मैथमेटिक्स का क्वेश्चन क्लास में समझाया जा रहा है तो बालक उसको पूरा समझ सकता है, चाहे वो क्वेश्चन तीस मिनट का ही क्यों ना हो। और इस अवस्था में एकाग्रचित्तता का भी पर्याप्त विकास हो जाता है। यहाँ पे बच्चा खूब अच्छे तरीके से कंसंट्रेट कर सकता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बालक में स्मरण शक्ति में वृद्धि हो जाती है। वो चीज़ों को लंबे समय तक याद रख सकता है। और यहाँ पर अगर कोई चीज़ ठीक से वो समझ लेता है तो उसको बहुत लंबे समय तक याद रह जाती है, और अगर कभी-कभी रिवीजन कर लेता है तो ज़िंदगी भर याद रह जाती है। इस अवस्था में किशोरों में स्मरण शक्ति का विकास हो जाता है और वे शब्दों, नामों, तथ्यों, विचारों का स्मरण कर लेते हैं, क्योंकि उनकी दीर्घकालिक लंबे समय तक जो स्मृति होती है अधिक विकसित और सशक्त हो जाती है। जो उनकी लंबे समय तक याद रखने वाली जो शक्ति है वो पूरी तरीके से डेवलप हो जाती है, जिसका प्रयोग वो ज्ञान अर्जन में करते हैं, ज्ञान को प्राप्त करने में करते हैं। निर्णय करने में, निर्णय करने की क्षमता में वृद्धि हो जाती है। इस अवस्था तक, इस अवस्था तक होता क्या है, किशोर किशोरियों में निर्णय लेने की जो क्षमता है वो व्यापक रूप से विकसित हो जाती है। डिसीजन लेने की जो क्षमता है वो बड़े स्तर पर डेवलप हो जाती है। वो अपने अच्छे बुरे, उचित क्या है, अनुचित क्या है, सही क्या है, गलत क्या है, ऐसे कार्यों में वो निर्णय ले लेते हैं। दूसरी बात, जैसे अगर यहाँ पे बात की जाए तो घर परिवार में हमारे क्या कर्तव्य हैं, समाज के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं, विद्यालय में हमारे क्या कर्तव्य हैं, हमें कैसे रहना चाहिए, क्या डिसिप्लिन है, क्या अनडिसिप्लिन है, हर चीज़ को बच्चा यहाँ पे समझने लगता है। इसके बाद अब आता है, तो यहाँ तक हमने शैशवावस्था, बाल्यावस्था, मानसा और शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था में मानसिक विकास किस तरीके से होता है उसको हमने समझ लिया। अब नेक्स्ट रहेगा हमारा इमोशनल डेवलपमेंट। नेक्स्ट क्लास में हम संवेगात्मक विकास को समझेंगे, जो आपकी जस्ट इसके बाद क्लास आपको मिलेगी, ठीक है।
और जैसा कि मैंने आपको बताया था, यदि आपने अभी तक नोट्स नहीं लिए तो फटाफट Whatsapp मैसेज करके आप नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, नोट्स ले सकते हैं, जिससे आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। पिक्चर्स के माध्यम से, एग्जाम्पल्स के माध्यम से आप जो है चीज़ों को बहुत आसान तरीके से समझ पाएंगे। क्लासेस आपको कंटिन्यू मिलेंगी। आपकी जो DELED की पहली क्लास रहेगी वो रोज़ शाम को रोज़ दोपहर में दो बजे होगी, फिर दूसरी क्लास आपकी चार बजे होगी। Thank you so much.